तो दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस YouTube channel DTH tricks world में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि DD FREE DISH के सेट टॉप बॉक्स में auto scan karne पे no program found की प्रॉब्लम क्यों आती है और इसे आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो कंप्लीट जानकारी पाने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देखिए और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। और दोस्तों आगे भी DD FREE DISH से जुड़ी हुई ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो अभी हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को दबा के ऑल का ऑप्शन भी सिलेक्ट कर लीजिए। दोस्तों DD FREE DISH के सेट टॉप बॉक्स में no program found की प्रॉब्लम आने का सिर्फ एक ही कारण है कि आपकी डिश सही तरीके से सेट नहीं होती और आपके सेट टॉप बॉक्स में सिग्नल नहीं आ रहा होता। और दोस्तों जब आप अपने सेट टॉप बॉक्स को auto scan करते हैं तो आपके सेट टॉप बॉक्स में no program found की प्रॉब्लम आ जाती है। तो इसको सोल्व करने के लिए दोस्तों आपको एक तरीका अपनाना है कि आपको अपनी डिश को सही तरीके से सेट करना है। इस वीडियो में आपको दोस्तों डिश सेटिंग का सबसे आसान तरीका बताने वाला हूँ, तो वीडियो को ध्यान से देखिए। सबसे पहले आपको अपने सेट टॉप बॉक्स में DD FREE DISH की फ्रीक्वेंसी ऐड करनी होगी। तो यहाँ पे आपको दोस्तों मेन्यू का बटन दबा देना है। इसके बाद में आपको जाना सिस्टम सेटअप में। इसके बाद में आपको दोस्तों डिफॉल्ट वैल्यू पे ओके कर देना। इससे दोस्तों आपका सेट टॉप बॉक्स रीसेट हो जाएगा और इससे दोस्तों आपके सेट टॉप बॉक्स में वो चैनल आ जाएंगे जो चैनल आपके सेट टॉप बॉक्स बनने के टाइम पे सेव थे। ये चैनल यहाँ पे चलेंगे नहीं, तो यहाँ पे आपको केवल एक चैनल ले लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पे दोस्तों पहले नंबर का ही चैनल ले लेता हूँ। इसके बाद में आपको करना यह है कि आपको मेन्यू का बटन दबा देना है। इसके बाद में आपको जाना है प्रोग्राम सेटअप के अंदर और इसके बाद में आपको जाना है पैरामीटर सेटअप के अंदर। पैरामीटर सेटअप में जाके दोस्तों आपको DD FREE DISH की यहाँ पे फ्रीक्वेंसी ऐड करनी है। तो यहाँ पर दोस्तों एल एन फ्रीक्वेंसी रहेगी जीरो सत्तानवे पचास, जीरो सत्तानवे पचास, ट्रांस फ्रीक्वेंसी रहेगी ग्यारह चार सौ सत्तर, सिंबल रेट रहेगी उनतीस पाँच सौ, पोलरिटी को आपको वी कर देना है, बाईस के टोन ऑफ रहेगा, डिस्क्यूसी ऑफ रहेगा। ये फ्रीक्वेंसी डालकर अपने सेट टॉप बॉक्स के रिमोट से ओके दबा देना है। अब आपके सेट टॉप बॉक्स में DD FREE DISH की फ्रीक्वेंसी सेव हो चुकी है। आपको मेन्यू से बाहर हो जाना है और सिग्नल का बटन दबा देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों DD FREE DISH की फ्रीक्वेंसी आपको यहाँ पर दिखाई देगी। यहाँ पे अभी सिग्नल नहीं आ रहा, तो दोस्तों आपको अपने डिश को सही तरीके से सेट करना है और यहाँ पर सिग्नल लाना है। तो चलते हैं दोस्तों डिश की तरफ और मैं आपको डिश सेट करके बता देता हूँ। तो दोस्तों मैं अपनी डिश की तरफ आ चुका हूँ और इसी डिश पे मैं आपको DD FREE DISH सेट करके बताऊंगा। सबसे पहले आपको एल एन बी का एस क्यू एंगल सही करना होगा, तभी आपको प्रॉपर तरीके से सिग्नल मिल पाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों DD FREE DISH के लिए जो एल एन बी का एस क्यू एंगल रहेगा वो रहेगा दोस्तों माइनस पच्चीस। तो इस तरीके से आपको दोस्तों एल एन बी को घुमा देना है। तो इस तरीके से आप एल एन बी की पोजीशन रखेंगे तो आपको सिग्नल बहुत ही अच्छा मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर मैंने अपना सेट टॉप बॉक्स अपनी MINI LED TV के साथ में कनेक्ट कर दिया और इसमें आप फ्रीक्वेंसी देखते हैं, वही फ्रीक्वेंसी है जो मैंने आपको नीचे ऐड करके बताई है। और दोस्तों इसी फ्रीक्वेंसी में हमको सिग्नल लेके आना है, जितना ज़्यादा हो सके उतना सिग्नल आना है। और दोस्तों आपको अपने डिश के पीछे खड़े होना है और देखिए इस तरफ है ईस्ट साइड। इसके बाद में आपको अपनी डिश को हल्का सा राइट हैंड साइड में घुमा के हल्का हल्का लेफ्ट राइट और हल्का हल्का अप डाउन करना है और जहाँ पे सबसे ज़्यादा सिग्नल मिले वहीं पे आपको अपनी डिश को टाइट कर देना है। तो देखिए इस तरह से आपको डिश को घुमा देना है और इसके बाद में हल्का हल्का अप डाउन और हल्का हल्का लेफ्ट राइट करते रहना है। जहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा सिग्नल मिल जाए वहीं पे आपको अपनी डिश को टाइट कर देना है। तो इस तरीके से आपको अपनी डिश को एडजस्ट करते रहना है जब तक कि आपको सबसे ज़्यादा सिग्नल ना मिल जाए।
तो यहाँ पर देखिए मैं भी अपनी डिश को यहाँ पे एडजस्ट कर रहा हूँ। तो आपको भी दोस्तों अपनी डिश को इसी तरीके से एडजस्ट करते रहना है जब तक कि आपको सबसे ज़्यादा सिग्नल ना मिल जाए। तो यहाँ पर दोस्तों मुझे सिग्नल मिल चुका है। मैं आपको MINI LED TV में सिग्नल दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप सिग्नल क्वालिटी देख सकते हैं 84, 85, 86% आ चुकी है, यानी कि हमारी जो डिश है वो बहुत ही अच्छी तरीके से सेट हो चुकी है। आप यहाँ पर सिग्नल देख सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप डिश की पोजीशन देख सकते हैं, जो ये हमारी डिश है वो DD FREE DISH पे बहुत ही अच्छी तरीके से सेट हो चुकी है। आप एल एन बी की पोजीशन देखते हैं, इस तरीके से आपको एल एन बी की पोजीशन रखनी होगी तभी आपकी डिश सही तरीके से सेट हो पाएगी। यहाँ पर दोस्तों आपको भी अपनी डिश को इसी तरीके से सेट करना है। अब आपको एक बार फिर से मैं सिग्नल दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पर देखते हैं सिग्नल बहुत ही अच्छी तरीके से आ रहा है। तो चलते हैं दोस्तों अब टीवी की तरफ और मैं आपको इसके आगे का प्रोसेस बता देता हूँ। दोस्तों मैं टीवी की तरफ आ चुका हूँ और अब आप यहाँ पर सिग्नल क्वालिटी देखते हैं, सिग्नल बहुत ही अच्छी तरीके से आ रहा है। अब दोस्तों रिमोट से आपको मेनू का बटन दबा देना है। इसके बाद में आपको जाना है एडिट प्रोग्राम में, फिर आपको यहाँ पे दोस्तों डिलीट ऑल पे ओके कर देना है। इससे आपके टीवी के channel डिलीट हो जाएंगे। फिर आपको मेनू का बटन दबा देना है और दोस्तों इसके बाद में आपको जाना है रेडियो channel लिस्ट में, फिर मेनू का बटन दबा देना है, एडिट प्रोग्राम में जाना है और डिलीट ऑल करना है। दोस्तों इससे पुराने सभी channel डिलीट हो जाएंगे। इसके बाद में आपको मेन्यू का बटन दबा देना है। इसके बाद में टीवी channel लिस्ट में जाना है, फिर से मेन्यू में जाना है, प्रोग्राम सेटअप में जाना है और auto scan में जाना है। इसके बाद में यहाँ पे एल एन फ्रिक्वेंसी डालनी है जीरो सत्तानवे पचास, जीरो सत्तानवे पचास और यहाँ पे रिमोट से आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद में दोस्तों आपका सेट टॉप बॉक्स यहाँ पे स्कैन होना चालू हो जाएगा। तो यहाँ पर देखते हैं मेरा सेट टॉप बॉक्स यहाँ पे स्कैन हो रहा है। इसके अंदर दोस्तों DD FREE DISH के channel scan हो रहे हैं। तो यहाँ पर देखते हैं दोस्तों स्कैनिंग कंप्लीट होने वाली है। दोस्तों स्कैनिंग कंप्लीट हो चुकी है और हमको एक सौ छप्पन टीवी के channel मिल चुके हैं। अब मैं आपको ये channel भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों मैंने साइड में ब्लर जरूर किया है ताकि कॉपीराइट इशू ना हो। बाकी आप देखते हैं बैकग्राउंड में channel अच्छी तरीके से चल रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जब आपकी डिश सही तरीके से सेट होगी तो आपके सेट टॉप बॉक्स में एक सौ छप्पन टीवी के channel मिल जाएंगे आपको। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको channel लिस्ट दिखा रहा हूँ, आप साइड में लिस्ट देखते हैं। यहाँ पे दोस्तों मैं सभी channel चला के नहीं दिखा सकता। channel लिस्ट में दोस्तों आप सभी चैनलों के नाम देखते हैं जो करंटली अभी DD FREE DISH पे अवेलेबल है। दोस्तों आपकी डिश सही ढंग से सेट होगी तो आप इन सभी चैनलों को अपने सेट टॉप बॉक्स में देख पाएंगे और डिश सही ढंग से सेट होगी तो दोस्तों आपके सेट टॉप बॉक्स में no program found की प्रॉब्लम भी नहीं आएगी। तो दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में no program found की प्रॉब्लम को सोल्व करने का सबसे आसान तरीका बता दिया। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिल गई होगी। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को आप अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर भी कर दीजिए। और दोस्तों अगर आप आगे भी DD FREE DISH से जुड़ी हुई ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो अभी हमारे इस यूट्यूब channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को दबा के ऑल का ऑप्शन भी सिलेक्ट कर लीजिए। तो मिलते हैं दोस्तों अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।